इंडिया की एक सुपर डुपर फिल्म होने वाली है, जिसमें बॉबी देओल खलनायक का किरदार निभाएंगे। इस फिल्म के लीड एक्टर साउथ के सिंघम सूर्या रहने वाले हैं। वहीं बतौर एक्ट्रेस दिशा पाटनी इस फिल्म में नजर आने वाली है। जब से sunny Deol ने Gadar 2 के जरिए तगड़ा कमबैक किया है, तब से पूरा बॉलीवुड हिल गया है। sunny Deol की इस धमाकेदार सक्सेस को देखते हुए bobby deol ने भी टॉप लेवल की बेहतरीन फिल्में अनाउंस कर दी हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपको bobby deol की आने वाली 5 फिल्मों के बारे में बताने वाला हूं, जो कि टॉप लेवल की रहने वाली हैं। इसलिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इन अपकमिंग फिल्मों के जरिए bobby deol भी अब बॉक्स ऑफिस पर तगड़ा कलेक्शन करने वाले हैं। जिस तरह से संजय दत्त ने साउथ की फिल्मों में विलन बनकर तहलका मचाया है, उसी तरह bobby deol भी साउथ की फिल्मों में अब विलन के रोल में नजर आने वाले हैं। चैनल पर नया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। नंबर 5 पर है कंगुआ। ये साउथ इंडिया की एक सुपर डुपर फिल्म होने वाली है, जिसमें bobby deol खलनायक का किरदार निभाएंगे। इस फिल्म के लीड एक्टर साउथ के सिंघम सूर्या रहने वाले हैं। वहीं बतौर एक्ट्रेस दिशा पाटनी इस फिल्म में नजर आने वाली है। ये तमिल सिनेमा की फिल्म होगी, जिसमें सूर्या और बॉबी की जोड़ी को एक साथ देखने के लिए पब्लिक बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है। कंगुआ का हिंदी मतलब होता है आग की शक्ति वाला आदमी। इस फिल्म को अगले साल 12 अप्रैल को रिलीज किया जाएगा। नंबर 4 पर है पेंट हाउस। bobby deol के अलावा इस फिल्म में अर्जुन रामपाल, शर्मन जोशी भी नजर आएंगे। अब्बास मस्तान इस फिल्म को बना रहे हैं। ये फिल्म मिस्ट्री थ्रिलर फिल्म रहने वाली है। इसके अलावा एक्ट्रेस मौनी रॉय और टिस्का चोपड़ा भी इस फिल्म में नजर आएंगे। 5 दोस्तों की अय्याशी भरी महफिल, दोस्ती की परीक्षा और शक के जाल के इर्द गिर्द घूमती इस फिल्म की कहानी नजर आने वाली है। ये फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होगी, क्योंकि ये एक वेब सीरीज है जिसे नेटफ्लिक्स पर इसी साल 30 नवंबर को रिलीज किया जाना है। नंबर 3 पर है हरिहर वीर मल्लू। इस बड़ी पैन इंडिया लेवल की फिल्म में साउथ के सुपरस्टार पवन कल्याण और निधि अग्रवाल मुख्य भूमिका में नजर आने वाले हैं। वहीं bobby deol इस फिल्म में क्रूर मुगल बादशाह औरंगजेब के किरदार में नजर आएंगे। क्रिस जगरलामुदी के डायरेक्शन में बन रही इस फिल्म की कहानी 17वीं शताब्दी के कालखंड में घूमती नजर आएगी। क्रिस जगरलामुदी वही डायरेक्टर हैं जिन्होंने कंगना रनौत की मणिकर्णिका को भी डायरेक्ट किया था। हरिहर वीरामल्लू फिल्म को इसी साल मार्च में रिलीज किया जाना था, लेकिन अब इसे 2024 की शुरुआत में रिलीज किया जाएगा। नंबर 2 पर है वेलकम 3, जिसे फिलहाल वेलकम टू द जंगल के नाम से संबोधित किया जा रहा है। इस फिल्म को इस बार अहमद खान डायरेक्ट कर रहे हैं। इसके पिछले दोनों पार्ट्स को अनीस बज़मी ने डायरेक्ट किया था। इस बार वेलकम 3 को बिल्कुल ही अलग और नया लुक दिया जा रहा है। तीसरे पार्ट से उदय सेठी और मजनू भाई को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है और संजय दत्त, अरशद वारसी को फिल्म में कास्ट कर लिया गया है। हालांकि इस बार फिल्म की स्टार कास्ट बहुत ही ज़्यादा बड़ी रहने वाली है, जिनमें अक्षय कुमार, रवीना टंडन, लारा दत्ता, जैकलिन फर्नांडिस, दिशा पाटनी, सुनील शेट्टी, परेश रावल, जॉनी लीवर, राजपाल यादव, तुषार कपूर, श्रेयस तलपड़े जैसे बड़े कलाकार इस फिल्म में नजर आने वाले हैं। इनके अलावा कृष्णा अभिषेक, कीकू शारदा, दिलेर मेहंदी, मीका सिंह भी टीजर में नजर आ रहे हैं, लेकिन पूरी फिल्म में इनकी कास्टिंग नहीं की गई है। इनके अलावा मेन बात जो है, वेलकम थ्री में इस बार बॉबी देओल का एक बेहतरीन कैमियो भी देखने को मिलने वाला है। इस फिल्म को 2024 में 20 दिसंबर को रिलीज किया जाएगा। नंबर एक पर है श्लोक द देसी शेरलॉक। इस फिल्म के डायरेक्टर कुणाल कोहली हैं, जिसमें लीड एक्टर बॉबी देओल हैं और एक्ट्रेस अनन्या बिड़ला नजर आने वाली हैं। इस फिल्म को इसी साल 30 अक्टूबर को रिलीज किया जा सकता है। हालांकि इसकी रिलीज डेट आगे बढ़ाने की पूरी पूरी संभावना है। इन सब फिल्मों के अलावा बॉबी देओल अपने टू, आश्रम के चौथा सीजन, गुप्त टू जैसी फिल्मों में भी नजर आने वाले हैं। तो ये थी बॉबी देओल की अपकमिंग फिल्में। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।